नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस वीडियो में। दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है boolean search string practice part three. जी हाँ दोस्तों, ये हमारा boolean seach string practice का पार्ट थ्री है और इसमें हम आज एस्ट्रिक का यूज़ सीखेंगे। सो हमने कुछ एग्जाम्पल ले रखे हैं, तो हमने करीबन एट एग्जाम्पल लिए हैं। अब हम इनमें इसमें एस्ट्रिक का यूज़ करेंगे और एस्ट्रिक का यूज़ करने के बाद क्या रिज़ल्ट मिलता है या किस टाइप के रेज्यूमे मिलते हैं उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों जैसे कि एस्ट्रिक का यूज़ हम कब करते हैं, जैसे कि एक वर्ड से मिलके कई वर्ड मिलके मतलब कई प्रकार के वर्ड्स बने होते हैं, जैसे कि रिक्रूट से recruitment, recruiting, recruiter, recruits. So क्या होता है कि कई बार कैंडिडेट, जैसे कि हम आ, किसी के भी रेज्यूमे में रिक्रूट सर्च करना चाहते हैं, बस ज़रूरी नहीं है कि कैंडिडेट ने रिक्रूट लिखा हो, उसने रिक्रूटिंग लिखा हो या रिक्रूटेड लिखा हो या रिक्रूट्स लिखा हो या रिक्रूटमेंट लिखा हो। सो से हम एस्ट्रिक का यूज़ करते हैं। सो हम इस वीडियो में आपको एस्ट्रिक का यूज़ करना सिखाएंगे। देखिए दोस्तों, हम किसी भी रेज्यूमे में रिक्रूट सर्च करना चाहते हैं। अब रिक्रूट से मिलकर कहीं रिक्रूट सेम वर्ड से मिलकर कहीं, मतलब इस जो वर्ब है या ये स्किल्स है, इससे मिलकर कई स्किल्स बनी होती है। अगर हम उनको सर्च करना चाहते हैं तो रिक्रूट के बाद हम एस्ट्रिक का मार्क लगा देंगे, जिससे क्या होगा कि रिक्रूट से मिलकर जितने भी वर्ड मिले होंगे वो कैंडिडेट के रेज्यूमे में आ जाएंगे, या वे रेज्यूमे आएंगे जिसमें रिक्रूट से मिलकर रिक्रूट्स वर्ब से मिलकर जितने भी स्किल्स बनी होगी या जितने भी वर्ड बने हैं वो सब कैंडिडेट के रेज्यूमे में आ जाएंगे आ जाएंगे। सो ये देखिए, जब हम रिक्रूट के पीछे एस्ट्रिक का मार्क लगाएंगे तो हमें जो रिज़ल्ट मिलेंगे वो ऐसे मिलेंगे। पहला तो रिक्रूट ही मिलेगा, ठीक है, फिर रिक्रूट्स मिलेगा, रिक्रू रिक्रूटिंग मिलेगा, रिक्रूटेड मिलेगा, फिर रिक्रूटमेंट मिलेगा। देखिए सर, देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि जब हमने रिक्रूट के पीछे एस्ट्रिक का मार्क लगाया तो हमें क्या रिज़ल्ट मिले। अगर हम नॉर्मली रिक्रूट से सर्च करते तो हमें ऐसे रेज्यूमे मिलते जिसमें सिर्फ रिक्रूट ही लिखा हो, लेकिन अगर हमने एस्ट्रिक के बाद रिक्रूट के बाद एस्ट्रिक का मार्क लगाया, इससे क्या रिजल्ट मिले हमें, रिक्रूट से मिलकर जितने भी वर्ड, जितने भी स्किल्स बने या वर्ड बनते हैं वो सारे रेज्यूमे या रिजल्ट हमें मिल जाएंगे। अब इसी तरह से हम आंसर के बाद एस्ट्रिक का मार्क लगाएंगे और इसे सर्च करेंगे। पहला हमें आंसर मिलेगा, फिर आंसर्ड मिलेगा, आंसरर मिलेगा, फिर हमें आंसरिंग मिलेगा, ठीक है। सो आप देख सकते हैं एस्ट्रिक का मार्क यूज़ करने से हमें क्या एडवांटेज हुआ। इसी तरह से जब हम कॉल के बाद एस्ट्रिक का लगाएंगे तो हमें जो रिज़ल्ट मिलेंगे वो इस प्रकार से मिलेंगे। पहले तो कॉल मिलेगा, फिर कॉल्स मिलेगा, कॉलिंग मिलेगा, कॉल्ड मिलेगा, कॉलर मिलेगा। एक वर्ड हमने यहाँ मिस किया है आंसर्स, तो वो भी मिलेगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, कॉल का जब हम कॉल के पीछे जब हम एस्ट्रिक का यूज़ करते हैं तो हमें call, calls, calling, called, caller मिलता है। अब इसी प्रकार से हम डेवलप के पीछे एस्ट्रिक का यूज़ करेंगे तो हमें जो रिज़ल्ट मिलेगा वो सबसे पहला रहेगा develop, develops, developed, developing, developer, और डेवलपमेंट। देखिए फ्रेंड, डेवलप्स में जब हम एस्ट्रिक का यूज़ करते हैं तो हमें जो रिज़ल्ट मिलते हैं वो develop, develops, developed, developing, developer, development. अब हम इंस्टॉल में एस्ट्रिक का यूज़ करेंगे तो हमें जो रिज़ल्ट मिलेगा वो इस प्रकार से मिलेगा: इंस्टॉल, इंस्टॉल्स, इंस्टॉल्ड, इंस्टॉलिंग, ठीक है, इंस्टॉल, इंस्टॉलेशन। अब हम सपोर्ट में अगर एस्ट्रिक का यूज़ करेंगे तो हमें जो रिज़ल्ट मिलेगा वो इस प्रकार से मिलेगा।
देखिए सपोर्ट, पहला तो सपोर्ट, सपोर्ट, सपोर्टेड, सपोर्टिंग, तो हमें जो रिजल्ट मिले वो फोर रिजल्ट मिले। इसी प्रकार से हम रिजॉल्व का यूज़ करेंगे। रिजॉल्व में जब हम एस्ट्रिक का यूज़ करेंगे तो हमें जो रिजल्ट मिलेंगे वो रिजॉल्व, रिजॉल्व्स, रिजॉल्व, रिजॉल्विंग, इस टाइप के वर्ड मिलेंगे हमें। जब हम कॉन्फ़िगर में एस्ट्रिक का यूज़ करेंगे, कॉन्फ़िगर, कॉन्फ़िगर्ड, कॉन्फ़िगर्स, कॉन्फ़िगर्ड, कॉन्फ़िगरेशन। देखिए फ्रेंड्स, हमने कॉन्फि-, जब कॉन्फ़िगर में एस्ट्रिक का यूज़ किया तो हमें जो रिजल्ट मिलेंगे सर्च स्ट्रिंग में, सर्च रिजल्ट में या कैंडिडेट के रेज्यूमे में वो इस टाइप पे मिलेंगे। जिनके रेज्यूमे में कॉन्फ़िगर लिखा हो, कॉन्फ़िगर्स, कॉन्फ़िगर्ड, कॉन्फ़िगरिंग, कॉन्फ़िगरेशन। सो इस तरह से आप एस्ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया तो please subscribe our channel, like and comment. Thanks for watching.